Let's do question number 14th of exercise 2b that is factors and multiples question number 14th is test the divisibility of हमें test करनी है अलग-लग divisibility 1 उसके आगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0s and then 1 by 11 तो चलिए लिख लेते हैं first part फर्स्ट पार्ट है हमारा 1 उसके आगे 6, 0s, 3, 4, 5, 6, 0s and 1 divisible है by 11 या नहीं ये चेक करना है तो पहले हम इसकी odd और even places color कर देते हैं अब की बार odd places अगर आपने last question देखे होंगे तो उसमें orange places even की वी थी अब मैंने odd places को orange किया हुआ है और green places को even को green किया हुआ है तो हम sum निकाल लेते हैं sum आया sum of odd place odd place हमारी orange से है तो 1 plus 0 plus 0 1 ही आएगा अब इसी तरीके से sum of even place निकाल लेते हैं sum of even place के लिए हम green देखेंगे तो green है हमारा 0 plus 0 plus 0 plus 1 तो 1 ही लिखेंगे difference क्या आया difference आया 1 में से 1 minus होगया तो 0 आ रहा है तो 11 के divisibility के लिए या तो 0 होना चाहिए या 11 होना चाहिए ऐसा number जो divisible हो सके 11 से या 0 होना चाहिए तो yes above number is divisible by divisible by 11 answer let's do second part now second part कह रहा है 1-9-0-8-3-6-2-5 1-9-0-8-3-6-2-5 divisible है by 11 या नहीं है ये निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे odd और even places add करेंगे odd पर हम orange ले लेते हैं sum of odd place odd place का sum क्या होएगा that is 5 orange से marked है 5 plus 6 plus 8 plus 9 तो यह कितना आ गया 5 plus 6 is 11 11 plus 9 is 20 28 आ गया तो हमने यहां लिख दिया 28 sum of even place निकाल लेते हैं even place कितना आया that is 2 plus 3 plus 0 plus 1 तो यह आ गया 6 तो difference कितना आ गया difference आ गया हमारा 28 minus 6 that is 22 और हमें पता है 22 डवाइड होता है 11 से तो यह तो यह अबव नमबर इस दिवसिबल यह दिवसिबल यह दिवसिबल 3 divisible by 9 है कि नहीं है तो 9 की divisibility अगर आपने last questions देखे होंगे तो उसमें था कि sum कर लें सारी digits का अगर वो divide होता है 9 से तो वो divisible है otherwise not तो हम sum निकाल लेते हैं sum क्या हुआ 2 plus 1 plus 3 plus 4 plus 5 सारी digits का sum 6 plus 3 यह कितना आ गया देखिए 2 plus 1 is 3 3 plus 3 is 6 6 plus 4 is 10 10 plus 5 is 15 15 plus 6 is 21 21 plus 3 is 24 तो 24 अगर 9 से देखे हैं डिवाइड नहीं होता है तो नो अबोव नंबर आबोव नंबर इस नोट दिवसिबल नोट दिवसिबल अगर नंबर अज़ दो फोर्ट पार नोट पार्ट इस 1,000,100,100,1 by 3 1,000,100,100,1 by 3 तो 3 की divisibility क्या होती थी? जो 9 की होती थी, वही सेम होती थी इस सारी digits को आड करो अगर वो 3 से divide होता है तो वो divisible है, otherwise not तो हमारा सम निकाल लेंगे पहले 0 को लिखने की जरुवत नहीं है मैं सर्फ 1 लिख रही हूँ तो यह आया 3 और 3 हमारा divide हो सकता है 3 से by 1's up, right? तो yes, above number above number is divisible by 3 answer, let's do 5th part now 5th part is 10203574 by 4 5th number is 10203574 by 4 अब 4 की divisibility क्या होती थी? अगर आपने last questions देखे हो मेरे तो 4 की divisibility होती थी कि जो इसकी 1's or 10's place है वो अगर divide होती है 4 से तो पूरा number divisible है otherwise not तो इसकी 1's or 10's digit निकाल लेता है 74 देखेंगे divide होता है 4 से की नहीं होता है side में करके देखेंगे 4 1's of 4 3 आगया minus करके 34 4 8's of 32 होता है तो 2 हमारा remainder बच रहा है तो that means यह divide नहीं कर सकता तो no it is not divisible by 4 answer let's do last part now last part is 8 की divisibility देखनी है 1 2 0 3 0 6 2 4 1 2 0 3 0 6 2 4 by 8 8 की divisibility होती थी की last के 3 digit numbers divide होते हैं 8 से तो पूरा number divisible होगा otherwise not इसलिए प्लीज सारे questions देखिएगा अच्छी तरह इसे divisibility test को समझने के लिए तो हमाई last के 3 digit number है 6 2 4 यह देखते हैं यह 8 से divide होते हैं की नहीं होते हैं यहां देखिए 6 2 4 को हमने 8 से divide करके देखा 8 7 0 is 56 minus किया तो यह आया 64 और 8 8 0 is 64 तो इसका मतलब यह divisible है तो yes above number above number is divisible by divisible by eight answer